हलो दोस्तों मेरा नाम है खुरसीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदिदा चैनल भरगेन का शेफ आज मैं आपके लिए आया हूँ बहुती इस्पेसर रेस्पी अंडे आलू आज मैं आपको बता हूँ आप आसाने से अपने घर में अंडे आलू करी कैसे बन ने कर रहा हूँ तो मैंने देखिये पानी में भिगा रखें आंडै तो में पहले इनको दो लूऊँगा धो के आपको बताता हूँ आपने कैसे उबाल ने आपने यह ंडे धोने के बाद ऐसे एक सौस्पयं में पानी चड़ा रहा है उसके अंदर ही भरी इस ततरीके से अ फटा फट छिल जाते हैं और शुरू में आपने गैस सिलो रखना है जब पानी गरम हो जाएगा उसके बाद थोड़ी सी गैस फास कर दें जब तक हमारे अंडे उब लेंगे तब तक हम क्या करेंगे इसके लिए सारी तयारी कर लेंगे आपको दिखाता हूं आपने कैसे सारी तयारी करके रखनी है मैं इसमें डालने बाला हूं चार प्याज और चार टमाटर प्याज आपने बारिक काट लेनी है और टमाटर आपने पीस लेने इस चीज का आपने ध्यार रखना है टमाटर में पीसने बाला हूं और प्याज एकदम फाइन चौप कर लेना है आपने आपको करके दिखाता हूँ कैसे, यह देखिए, इस तरीके से, आपने knife है न, एक दम पास ऐसे चलाना है, क्योंकि मैंने न, fine chop करना है, इसलिए आपको बता रहा हूँ, एक दम ऐसे यह देखिए, एक दम पास चलाने से क्यों है एक दम fine chop होईगी प्याज, तो आपने आप और आज इसों आप दो काट लूँगा आप भी एसे वी काट लें। मैंने बहुत ही अच्छे से प्याज चोप किया है। आप बैल यह इसा ही करनाएं। इस चीज का आपने ध्याँ रखना है। अब हम काटेंगे मिर्ची, मैं इसमें 4 हरी मिर्च डालने वाला हूँ, क्योंकि मिर्च यह बहुत तीक ही है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाफ से कम जादा मिर्च डाल सकते हैं, टमाटर आपने ऐसे पीछ लेना है, एक दम पेश्ट बना लें, अगर आपको लगे कि पानी क ज़रूत हैं, तो थोड़ा सा डालें, नहीं तो ऐसे भी पिछ जाएंगे, आलू मैं इसमें डालने वाला हूँ, छे, और आपने आलू काटना कैसे है, यह देखिए, आपने आलू ना ऐसे एक के दो कर लेनें बस, इससे ज़्यादा छोटे ना करें, क्योंकि अंडे आलू आलू बड़े बड़े ही अच्छे लगते हैं, अगर आपके आलू बड़ा है कोई, तो यह देखिए, ऐसे इस तरीके से आप काट लें, ऐसे काट के फिर यहां से ऐसे, छोटे छोटे आलू ना कर दें, नहीं तो ना मज़ा नहीं आएगा, अंडे आलू करी में आलू बड करने का, पहले आपने गैस स्लो रखना है, तब आपके अंडे भी तूटेंगे नहीं, अब यह देखिए, यह ओबल चुके हैं, अब मैं गैस बंद कर दूँगा, और इनको फटा-फट छील लोगा, अब मैं आपको गरम-गरम अंडे छीलने का तरीका बताने वाला हूँ, आपने एक ऐसे डिप बोल में पानी लेना है, अब पानी के अंदर यह देखिए, ऐसे करके एक अंडा छोड़ना है, ऊपर साही छोड़ते हैं, उसके बाद यह देखिए, ऐसे यह तूट जाएगा, फिर आपने ऐसे करके देखिए, भटाक से छील देना है, इस तरीके से मैं गरम गरम अंडे चीलता हूँ इससे फटा फट चल जाते हैं और आपके हाथ जलते भी नहीं है तो आप भी ऐसे ही चील लें ये देखिए मैंने सबी अंडे चील लिए आपने अंडे चीलने के बाद क्या करना है इस तरीके से अंडे में कट माना है कम से कम चार जादा से इस ज्यादा आप पांच भी मार सकते हैं यह आपकी मर्जी है कट क्यों लगाते है उससरे कहोता है जब आप इसको फट नहीं जाफ लाए supreme छानए तो आपने उपर एसे ही सबमें लगा लेना है कट लगाने के बाद आपने इसमें दालना है 1 आदा 1 टी स्पून हल्सा सारी तयारी हो चुकी हैं अंडे भी उबल चुके हैं मसाला भी उसमें लग गया है अब आपको अंडे फ्राइ करने का तरीका बताने वाला हूँ और आज मैं इस रेश्पी में एक बहुती अच्छी चीज बताने वाला हूँ उससे आपकी अंडा करी इतनी बेहतरी बनेगी रिष्पी जिसका कोई जवाब नहीं हो आज मैं अंडा आलु करी लगान में बनाने वाला हूँ तो आपने करना है सब से पहले इसमें डालना है एक कप ओल जब आपका तेल गरम हो जाएगा तब आपने करना है अंडे को तेल में डालना है इस तरीके से देखिए इससे कर आप जदेंगे नहीं, ऐसे डाल दें, फिर आपने करना है ऐसे लगान को यह देगी है, ऐसे हिलाना है, उसके बाद सिलासर से ऐसे प्यार से चलाएं, और आपने थोड़ा दूर रहना है, अंडे में कट लगने के बाद भी कभी-कभी फट जाता है, तो आप जल सकते हैं, तो आपने करना है, इनको आपने निकाल लेना है, अब जो मैं आपको बताने वाला था ना, जिससे आपके अंडे आलू बहुती बहतरी बनेंगे, वो यह था, इस तेल में आपने आलू डाल देना है, इसलिए आज मैंने एक कप तेल डाला, आप ऐसे आलू डालें, और आलू आपने हलके से फ्राइ कर लेना है, इसी तेल के अंदर, अब जो टेस्ट आएगा न, आपको मज़ा आ जाएगा, आपने जितने वार भी अंडा आलू करी बनाई होगी न, यह सबसे अलग बनेगी, यह मेरा आप से बात आए, बहुती मज़ेदार बनेगी, आप अगर ऐसे आलू फ्राइ करेंगे इस तेल के अंदर, तो इसका फाइदा क्या होगा, आप कई बार अंडा आलू बनाते हैं और आपके आलू टूट जाते हैं, और कई बार आजीब से दिखते हैं आलू सफे सफे, जब आप ऐसे फ्राइ करनेगे न, तो आपके आलू चूटेंगे नह अब मैं इनको निकाल लूगा, आप भी ऐसे निकाल लें, अब आपको बताता हूँ कि आपने इस तेल क्या क्या करना है, इस तेल को आप अभी एक दूसरे बॉल में डालने, इसमें तड़का नहीं मालना है आपने, इसमें तड़का मारेंगे ना तो क्या होगा, आपकी प्य तो बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा तो आपने एक कब सर्सों का तेल डालना और इसको अच्छे से गरम कर लेना जब आपका तेल गरम हो जाएगा तब आपने का करना है आपने इसमें डालना है एक टेवल स्पून जीरा और तुरंत आपने इसमें डाल देना है प्याज जो हमने काट के रखी थी और ये देखिए ऐसे चलाना एक्षो और प्याज में आपने एक बहुती बहुती बहुतरिन कलर ले लेना है कलर कैसे आएगा जब आप ऐसे लगाता चलाते रहेंगे फिलो गैस में तब आपकी प्याज में एक लाल कलर आजाएगा जैसा आपको चलाना बंद नहीं करें अगर चलाना बंद कर देंगे ना तो क्यों होगा कहीं ज्यादा कहीं कम कलर आजाएगा तो आप ऐसे लगाता चलाते रहें अब हमारी प्याज में कलर आने वाला है लेकिन आपने कर नहां कर नाने से पहले इसमें डाल देना है हरी म li्स जो हमने काट WOODRUFF के रकी ऑफ्यार मரूक करें सबस्क्राइइ शर्री डालें इस चीज को आपते ध्यार रखने हैं अब आप तो अच्क insert अब हमारी प्याज में बहुत इच्छा कलर आ गया है जैसा कि हमें चाहिए था अब आपने करना है गैस कर देना है एकदम शिलो गैस शिलो करने के बाद आपने इसमें डालना है दो टेबल स्पून देगी मिल्ड इससे बहुत इबढ़िया कलर आएगा और आपने डालना है आदा टेबल स्पून देखिए ऐसे डालने के बाद आपने य सब गयाए हएए ऐसे एक बार चलाना है आपने पर दो टेबल इसपून जिंजर घालिक हैं अब आपने ऊपने इसको ठोड़ी देर ऐसे पखाना है ताकि जिंदे गालिक पेस्ट भी अच्छे से पक जाए इस तरीके से जैसे कि मैंने पकाया और अब आपने इसमें डाल देना है टमाटर जो हमने पीस के रखे दे अब यह देखिए टमाटर को आपने ऐसे चलाया थोड़ी सी देर इसको पकाएं एक से दो मिनट ताकि टमाट के से थोड़ी जड़ टमाटर पका लेंगे तब आपने क्या करना है आपने कर देना है गैस एक दम सिलो के बाद आपने क्या करना है आपने इसमें डालने सभी मसाले एक टेवल स्पून जीरा पॉडर एक टेवल स्पून गरम मसाला दो टेवल स्पून धनिया पॉडर एक आदा टेवल स्कून कसूरी मेसी पाडलनी और नमक हनदाए जैसे कि मैंने भूने उसके बाद। आपने इसमें टाल देना है आलू जो हमने फ्राइ करके रखे थे और आलू दालनी के बाद आपने इसमें तेल डाल दाल देना है जो बचा हुआ था यह दे इससे कोड़गा ना ये मसाला अच्छे से पक भी जाएगा और अंडे की ऐसी खुसबू हैगी जब अजस जिसकी कोई हद नहीं अब आपने गैस चालू करनी है और आलू और मसाले को ऐसे अच्छे से भूनना है बहुत उaci तरीके से ऐसे पकाना है जैसे कि मैः पका रहा हूँ कम से कम आपने ऐसे दो से टीन मिनट तक इसी तरीके से भूनना है जैसे कि मैं भूनना है अब आपको पता ही चल गया हिए कि ये एर श्मक्श अर्च चैनल देखने में जब आप ऐप अबी ओम की शकळ दखेंगे था लिप्ट की पियारी हो जायगी जब शकल इतनी पियारी होगी तो समझो टेस्ट कितना प्यार दो आ जाएक है। आरा है मज़ा देखने में। हैसे हम एप आपने भूणड़ना है। और अब आपने का करना है बहुत ही प्यार से जैसे कि हम चला रहे हैं ऐसे चलाने के बाद आपने इसको ढखके आराम से 10-15 मिनट पकाना है ताकि आलू गल जाए अब 15 मिनट हो चुके हैं अब मैं आपको दिखाने वालों कि हमारे आलू कैसे बके और मसाला कैसा बोना यह देखिए कितने अच्छी तर ब कितना प्यारा आया कुए बहुति सांदार और आलू भी कर चुके हैं अब आपने करना है गैस एक तम शिलो करने के बाद आपने इसमें डाले अंडे डालके आपने इसको यह देखिए ऐसे चलाना है जैसे कि मैंने चलाया इस तरीके से और आपने इसमें डालना है दो ट अब आपने इसको बहुत ही प्यार से चलाना है और पांच मिनट इसको पका लेना है सिरफ पांच मिनट क्योंकि अंडे तो अड़ेटी गले हुए बच जो हमने पानी डाला इस बजा से आपने पांच मिनट पकाना है फिर आप इसका कलर और इसकी ठीकनस और इसका टेश्ट क्या जबजस्त होगा अब अंडे आलू बनके तयार है यह देखिए बहुती अच्छी तरीके से पप चुके हैं आपको नजरी आ रहे होगे अब आपने क्या करना है आपने इसमें डालना है इस टेम पे एक टेबल स्पून जिंजर जूलियन कटी हुई अधरक और एक टेबल थिकनस है यह देखिए कितना प्यारा कलर आया है और जो इसमें सबसे कमाल की बात है वो है इसकी ठिकनस बहुती प्यारी और आज के अंडा आलू में जो सबसे खास बात है वो यह है कि आलू में भी बहुती अच्छा कलर आ चुका है आलू में कैसे कलर आया है यह मैंने करके जरूर बताना कि आपके अंडा अलू कैसे बने आप इसकी गान्रिस के रहेगी आप ने इसमें डालना है धनिये के पत्ते और थोड़ी सी अधरग अगर वीडियो पसंद आ गया है तो आपको पता है आपने के करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक यू